हे नवश्कार दोस्तों मैं सोभम स्वागत करता हूँ आप सभीका टेकनोजी चैनल पर दोस्तों आज किस वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूँ कि अगर आप गूगल मैप में किसी फोटो को अप्लोड करते हो तो क्या फूटो में आप उसका एकसे ले सकते हो मलब आ हाँ कि आपके फोटो को सेव करके रखता है या फिर आफ उसका एकसे कर पाओगे या फिर एक हिसाब गूगल के पास चली आती है, बात में अगर आप उन फोटो से और उन वीडियो को फिर से आप लेना चाहों या फिर आपको जोड़त है डाउनलोड करने की, तो कैसे आप कर वगर सकते हो दोस्तों, यह सारा डाउट आप लोगों के विमार्ट में होगा, तो दोस्तों यहाँ अगर आप लोगिन करते हो, तो आपके द्वारा जो भी फोटो से वीडियो अपलोड होती है, फिर जो पोस्त आप किये रहते हो, वो सब आप जो है देख सकते हो, डिलीट कर सकते हो, कुछ भी कर सकते हो कहां से, वह ऐसे ही दोस्तों सेम है, गूगल मैप पे भी, अगर अपलोड कियो, सब कुछ आप देख पाऊगे, अब ये कैसे देख पाऊगे, और भी कुछ बाते मैं आपको बताऊँगा, तो चलते हैं दोस्तों अपनी मोबाइल स्क्रीन में, और वहाँ पर आपको दिखा लेता हूँ, step by step, कि कैसे है आप फोटोस वगरा को देख सकते ह या फिर डिलीट होगेरा कर सकते हो, अपको लग रहा है कि इसको डिलीट करना चाहिए, तब उसको डिलीट होगेरा भी कर सकते हो, अब दोस्तों जैसे कि मैंने Google Map यहाँ पर open कर लिया है, मैंने अपने अकाउंट से यहाँ पर login है, TZ का आपको logo साइड में दिख रहा होग और अभी तक मैंने इस एकाउंट से जतनी भी फोटोस दोस्तों यहाँ पर add की हैं, वो सभी फोटोस मुझे यहाँ पर दिख जाएंगी, अगर मैं चाहूं इन फोटोस पे कुछ caption लिख सकता हूँ, माल लीजे यह Victoria की एक फोटो है, मैंने इसके उपर में click किया, यहाँ प caption मैं यहाँ पर लिखा हूँ, वो बंदा उसको देख पाएगा, पढ़ पाएगा, जो भी कुछ है वो यहाँ पर कर पाएगा, आपको दोस्तों सेंपल यहाँ पर send कर देना होगा, और यह जो है दोस्तों चली आती है, Google के सरवर के पास में वहाँ पर update हो जाती है, future में गूगल पर सरच करते हो तो आपको काफी अदा फोटोस वहाँ पर आपको दिख जाती है, अब वो जो फोटोस हैं, वो गूगल जो है कहीं से अपने पास से लाएके उसको upload नहीं किया है, वो different different platform से फोटोस को लेकिया है, कुछ फोटो फेस्बूक की होगी, कुछ फोटो की होगी, कुछ फोटो Instagram की होगी, कुछ फोटो YouTube की होगी, और अलग-अलग कुछ websites की फोटो होगी, जब भी आप Google पे कुछ भी सर्च करते हो, कोई फोटो आपको दिखती है, तो वो Google की खुद की original फोटो नहीं होती है, वो हम जैसे आप जैसे users ही अपने अपनी profile पे कही अपने फोटो की होते हैं, और बाद में Google को, जब आप ताजमहल सर्च करते हो, तो ताजमहल से related जतनी भी फोटो उसको मिलती है, अलग-अलग platform से, वो सब को लाके आपको दिखा देता है, अब काफी लोग इसमें से ये confusion में होगे, कि आपको कोई फोटो अच्छी लगी, तो आपने उसको डाउनलोड किया, और अपने अकाउंट से अपने गूगल मैप के लोकल गाइड वाले से अपलोड कर दिया उस ब्लेस पे, अब वहाँ पे प्रावलम ये हो सकती है, जो उस फोटो का ओरिजिनल ओनर है, अगर वो उस फोटो को देख लेता है, और आपके है, कि ये फोटो डुब्लीकेट है, या कॉपिराइट है, कुछ भी इस तरह का अगर वो लिख देता है, तो आपका जो एकाउंट है, गूगल लोकल गाइड वालोग सस्पेंड हो सकता है, काफी लोगों के ऐसे कमेंट भी आती है, कि उनका एकाउंट सस्पेंड हो चुका फांटेन बोलके, ये मेरी खुद की कैप्चर की हुई फोटो है, अगर मुझे लगता है दोस्तों कि ये फोटो, मैंने गलती से कहीं से उठा के अपलोड कर दिया, और मुझे इस बात का डेर है, कि फ्यूचर में कोई बंदा इसको रिपोर्ट करेगा, तो मेरा एकाउंट सस्पेंड हो जाएगा, तो आप दोस्तों सिंपली अगर उपर में देखोगे, तो यहाँ पर दोस्तों को डिलीट का एक ऑप्शन दिखता है, आपको इसके उपर में कलिक करके ओकी कर देना होगा, ये फोटो आपके एकाउंट से डिलीट हो जाएगी, अब दोस्तों ये आपको दिख जाएगे, अगर आपने वीडियो से अप्लोड किया है, तो यहाँ पर सब कुछ आपको इसी फोटो के सिक्सन के अंदर में दिख जाएगा, जब भी आप फ्यूचर में कभी भी लोगिन करते हो इस एकाउंट से, अब दोस्तों यहाँ पर एक बात आपको और बता देता हूं कि अब अभी तक आपनी कितनी फोटो को आइड किया है, कितने लोग उसको देख हैं, जैसे अब देख सब्सक्राइब नीचे फोटो के नीचे वीज भी दिख रहा है, 10958, 85405, 24 यह सब यूज है, कितने लोगों ने आपको फोटो को देखा है, अब इंट पर दिखती रहती है, तो दोस्तों, जिन लोगों का डाउट था कि जो फोटो आप अपलोड कर रहे हूं, वो दिखेगी, आपको नहीं दिखेगी, या कहा जाती है, तो बिल्कुल सिंपल है, आप योर कंटिविशन पर आईए, वहाँ पर दोस्तों, आप जो भी काम किये ह आपको सारा रिकाउड यहां पे रहता है, और आप इसको लाइफ टाइम कभी भी अक्सुस करके देख सकते हो, तो उमीद करता हूं दोस्तों कि ये वीडियो को पसंद आई होगी, अगर आपको कोई सवाल और सुजा हो, तो नीचे कमेंट करना मत भूली, अगर आपने इस झाहएएएएएएएए ये खाता है, ये थाता है, लाइए